नमस्कार, इस वीडियो में आप समझेंगे NMMS EXAM 2020 set A के part one mental ability test के question number 31 to 42। आइए अब हम इन क्वेश्चन को वन बाय वन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 31 और 32 के लिए निर्देश दिए गए हैं। निम्नलिखित संख्या अनुक्रम का अध्ययन करें और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दें। तो क्वेश्चन नंबर 31, तो क्वेश्चन नंबर 31 में है, दिए गए अनुक्रम में कितनी सम संख्याएं हैं जिनके ठीक पहले एक विषम संख्या है लेकिन तुरंत बाद एक सम संख्या है। तो सबसे पहले हमें वो सम संख्याएं बतानी हैं जिनके ठीक पहले एक विषम संख्या हो और तुरंत बाद उसके एक सम संख्या हो। तो इसके लिए सबसे पहले हम सम संख्याएं ढूंढते हैं कि कौन-कौन सी है। तो इस अनुक्रम में हम देखते हैं कि सम संख्याएं कौन सी है। तो सबसे पहले हमारे पास ये 4 है, उसके बाद हमारे पास 8 है, फिर हमारे पास 2 है, उसके बाद हमारे पास 8 है, फिर 6 है, फिर 8 है, फिर 2 2 4 4 6। तो ये हमारे पास क्या है, सम संख्याएं हैं। अब हम देखेंगे ठीक पहले विषम संख्या हो, तो ठीक पहले विषम संख्या ये हमारे पास हो गई, और इसके भी ठीक पहले विषम संख्या है, और इसके भी ठीक पहले विषम संख्या है, इसके भी विषम संख्या है, और इसके सम संख्या है। 8 के पहले 3 है तो ये एक विषम संख्या है, 2 के पहले 5 है तो ये भी विषम संख्या है, ये 2 के पहले 2 है तो ये सम संख्या है, 4 के पहले 2 है तो ये भी सम संख्या है, और 4 के पहले क्या है, 3 है तो ये भी एक विषम संख्या है। अब हम देखेंगे, अब इसमें कहा गया है कि लेकिन तुरंत बाद एक सम संख्या हो। अब 4 के बाद हमारे पास 7 है, ये क्या है, एक विषम संख्या है तो ये नहीं होगा। 8 के बाद ये हमारे पास 5 है, ये भी क्या है, एक विषम संख्या है, ये भी नहीं होगा। तो 7 2, 2 के बाद ये क्या है, 6 है, पहली संख्या आएगी वो 7 2 6 आएगी, तो एक संख्या हमें ये मिल गई क्योंकि ये 2 के बाद 6 एक सम संख्या है। 5 8 6, तो इस प्रकार ये भी एक क्या है, सम संख्या है। 8 के बाद 6 है, ये एक सम संख्या है, तो यहाँ 3 8 5 ये नहीं है। इस 2 से पहले 5 है, ये एक विषम है, और 2 के बाद ये 2 है, तो यानी ये दो, ये क्या है, एक 2 के बाद 2 है और ये क्या है, एक सम संख्या है। तो इसके बाद हम देखते हैं तो 4 के बाद 3 ये पहले ही नहीं था, तो यहाँ पे 4 के बाद ये 9 आ गया, ये एक विषम संख्या है। तो इस प्रकार हमारे पास एक ये संख्या मिली है, 2 और ये हमारे पास है 3। तीन ऐसी सम संख्याएं हैं जिनके ठीक पहले एक विषम संख्या है और तुरंत बाद एक सम संख्या है। तो 3 जो है ऑप्शन 2 में दिया गया है, इस प्रकार ऑप्शन 2 बिल्कुल सही है। ये आंसर जो आपने ओ एम आर शीट पर ऑप्शन 2 में जो सर्कल दिया होगा उसको आपने फिल करना है। ये यहाँ पर आपको सिर्फ ये बताया जा रहा है कि इसका आंसर 2 है।
आइए अब हम क्वेश्चन नंबर 32 को सॉल्व करते हैं। दिए गए अनुक्रम में कितनी विषम संख्याएं हैं? अब हमने विषम संख्याएं देखनी है कितनी हैं जिनके ठीक पहले और बाद में एक सम संख्या हो। तो सबसे पहले हम विषम संख्याएं देखते हैं कौन कौन सी है। तो हमारे पास फाइव एक विषम संख्या है, तो इससे ठीक पहले कोई संख्या नहीं है, तो यहाँ पे सबसे पहले क्या आएगा, वन आएगा। तो वन एक विषम संख्या है, सेवन एक विषम संख्या है, उसके बाद नाइन एक विषम संख्या है, फाइव और सेवन भी विषम संख्या है, उसके बाद हमारे पास थ्री है और उसके बाद वन फाइव। अब जितनी विषम संख्याएं हैं वो हमने सारी इसमें देखनी है। तो हमारे पास थ्री है, उसके बाद फाइव है, उसके बाद हमारे पास थ्री है, उसके बाद नाइन है। अब क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि ठीक पहले और बाद में एक सम संख्या हो, तो ये जो विषम संख्या है इसके पहले क्या है, विषम संख्या और बाद में सम संख्या, तो ये सही नहीं है। तो ये जो सेवन है इससे पहले सम संख्या है लेकिन बाद में थ्री है, तो ये एक विषम संख्या है। नाइन से पहले विषम संख्या है और बाद में सम संख्या, ये भी सही नहीं है। तो फाइव से पहले सम है और बाद में विषम है, ये भी सही नहीं है। सेवन से पहले फाइव है, सम विषम संख्या है और बाद में टू है, ये एक सम संख्या है, तो ये भी सही नहीं है। तो अब हमारे पास है ये जो थ्री है इससे पहले एक सम संख्या है सिक्स और बाद में वन है, ये भी सही नहीं है। तो उसके बाद हम देखते हैं तो फाइव से पहले वन है और बाद में एट है, तो ये पहले विषम है और बाद में एक सम संख्या, तो ये भी सही नहीं है। उसके बाद हमारे पास है थ्री है, थ्री से पहले सिक्स है और बाद में एट है। ये जो विषम संख्या ऐसी है जिससे पहले भी सम संख्या और बाद में भी सम संख्या है, तो इस प्रकार एक संख्या हमें ये मिल गई। उसके बाद हमारे पास क्या है, फाइव है, एक विषम संख्या है, इससे पहले सम संख्या एट है और बाद में भी सम संख्या टू है, तो दूसरी संख्या हमें ये मिल गई है। और उसके बाद हमारे पास विषम संख्या कितने, थ्री है, तो थ्री से पहले फोर है और बाद में फोर है, तो ये भी हमें एक संख्या मिल गई। तो उसके बाद हमारे पास विषम संख्या क्या है, नाइन है, तो नाइन से पहले क्या है, फोर है और बाद में सिक्स है। एक विषम संख्या ये मिली है जिससे पहले सम और बाद में भी सम संख्या है। इस प्रकार हमें चार विषम संख्याएं ऐसी मिली हैं जिनसे पहले सम संख्या और बाद में भी सम संख्या है। तो चार जो है ऑप्शन थ्री में दिया गया है, इस प्रकार ऑप्शन थ्री बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर थर्टी टू को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, तो क्वेश्चन में दिया गया है कक्षा में अमन का स्थान ऊपर से छेवां तथा नीचे से सताईसवां है, तो कक्षा में कुल कितने छात्र हैं। अब हमें कक्षा में कुल कितने छात्र हैं उनकी संख्या ज्ञात करनी है।
जब हमें ऊपर से और नीचे से स्थान दिया गया हो तो उसके लिए ट्रिक ये होती है, इन दोनों को जोड़ दीजिए। जो ऊपर से स्थान कौन सा छेवां है और नीचे से स्थान कौन सा सताईस है, इन दोनों को जोड़ के इसमें से एक घटा देंगे तो हमारे पास कुल छात्रों की संख्या आ जाती है। तो छः में सताईस जोड़ेंगे तो हमारे पास तैंतीस हो गया और तैंतीस में से एक घटा देंगे तो हमारे पास कितना आएगा बत्तीस। तो इस प्रकार कक्षा में कुल छात्र बत्तीस हैं। यह आंसर ऑप्शन एक में दिया गया है। इस प्रकार ऑप्शन एक बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, यदि आने वाले कल के बाद का दिन शुक्रवार है तो बीता हुआ कल से तीन दिन पहले क्या दिन था? तो अब हमें दिन बताना है, बीता हुआ कल से तीन दिन पहले क्या दिन था। तो देखिए, आने वाले कल के बाद का दिन क्या है, शुक्रवार है। तो ये हम आज मान लेते हैं, यानी टुडे हमारे पास ये है। अब क्या कहता है कि आने वाले कल के बाद, तो आने वाला कल कौन सा हो गया, ये हो गया, और उसके बाद का दिन क्या है, शुक्रवार। तो ये जो दिन है ये क्या है, फ्राइडे है, हमने ये मान लिया। अब फिर क्या कहता है, तो बीता हुआ कल, तो ये बीता हुआ कल हो गया, यानी ये बीता हुआ कल हो गया क्योंकि ये हमने टुडे यानी आज का दिन माना था। फिर बीता हुआ कल से तीन दिन पहले, तो तीन दिन पहले का अर्थ एक दो तीन, ये तीन दिन हो गए। तो अब हमें बताना है कि ये जो दिन है वो कौन सा है, तो ये शुक्रवार है। तो यहाँ पे कितने, एक दो तीन चार पाँच छः दिन है। तो छः अगर हम पीछे जाएंगे, अगर सात दिन पीछे हो तो वही दिन आता है। तो ये क्या है, छः दिन है, यानी इससे आगे वाला बनेगा, यानी शनिवार बनेगा। इस प्रकार बीते हुए कल से तीन दिन पहले शनिवार है। अब हम दूसरे तरीके से बताते हैं कि शनिवार कैसे आया। ये हमारे पास शुक्रवार है, तो शुक्रवार से पहले क्या होगा, बृहस्पतिवार होगा, फिर क्या होगा, बुधवार, फिर मंगलवार, फिर सोमवार, फिर रविवार, और फिर क्या हो जाएगा, ये शनिवार हो जाएगा। तो इस प्रकार आंसर शनिवार जो है ऑप्शन फोर में दिया गया है। तो इस प्रकार ऑप्शन फोर बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव को सॉल्व करते हैं। तो question number thirty five, question number thirty five में है, यदि भाग का अर्थ गुणा, गुणा का अर्थ जमा, जमा का अर्थ घटा और घटा का अर्थ भाग माना जाए तो ये जो हमारे पास संख्याएं दी गई का मान ज्ञात कीजिए। तो इसका मान ज्ञात करने के लिए हम बोडमास नियम का प्रयोग करेंगे। तो सबसे पहले जो हमारे पास ये गुणा, जमा, घटा और भाग दिए गए हैं, इनको हमने जो शर्त दी गई है उनके अनुसार बदल लेते हैं। तो पहले हम लिख लेते हैं अठारह, फिर क्या गुणा, गुणा का अर्थ क्या है यहाँ पे, गुणा का अर्थ यहाँ पे जमा है, तो यहाँ जमा लगा देते हैं तीन, फिर हमारे पास जमा है और जमा का अर्थ हमारे पास क्या है, घटा, यानी घटा क्या हो गया, चार हो गया।
फिर हमारे पास क्या है घटा, तो घटा का अर्थ क्या है भाग, तो भाग हो गया हमारे पास दो। उसके बाद क्या है भाग, भाग का अर्थ हमारे पास क्या है गुणा है, तो ये हमारे पास गुणा चार हो गई। तो देखिए, तो बोडमास नियम ये होता है B O D M A S, ये बोडमास नियम है। इस नियम को सीखने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Reasoning की Playlist दी गई है, उसमें गणितीय संक्रियाओं का वीडियो दिया गया है, उसमें बोडमास नियम को समझाया गया है। इस नियम को विस्तार से आप उस वीडियो को देख करके समझ सकते हैं। तो इस प्रकार का क्वेश्चन लगभग सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है। इस प्रकार के क्वेश्चन को आपने बोडमास नियम से हल करना होता है। अब ये जो बोडमास नियम है, तो इस प्रकार इस क्रम में हमें जो ये गणितीय संक्रियाएं यानी जो मैथमेटिकल ऑपरेशन यानी प्लस माइनस डिवाइड मल्टीप्लाई है, इनको हमें सॉल्व करना होता है। तो बी क्या है, ब्रैकेट, ब्रैकेट इसमें है नहीं। ऑफ, ऑफ का अर्थ होता है का, ये भी इसमें नहीं है। डी से क्या है डिवाइड, डिवाइड का अर्थ है भाग, यानी जिन दो अंकों के बीच में भाग है सबसे पहले हमें उनको हल करना है। तो भाग इन दोनों के बीच में, तो चार को हम दो से भाग देंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। तो दो और गुणा में हमारे पास क्या है चार, डी से डिवाइड हमने कर लिया, उसके बाद क्या एम मल्टीप्लाई। तो अब हम इन दोनों के बीच में मल्टीप्लाई है तो इनको हल करेंगे। तो दो की हम चार से गुणा करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा। तो ये माइनस का आठ हो गया। अब फिर हमने क्या करना है, ए से एडिशन यानी जोड़ना है। तो अठारह में तीन जोड़ेंगे इक्कीस हो गए। इक्कीस में अब हमने क्या करना है, एस आ गया बाद में, तो सब्ट्रैक्शन यानी सबसे लास्ट में हमने घटाना होता है। अठारह में तीन जोड़े इक्कीस, इक्कीस में से आठ घटाए तो हमारे पास कितना आ गया, तेरह आ गया। तो इस प्रकार ये जो मान है ऑप्शन एक में दिया गया है, इस प्रकार ऑप्शन एक बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स को सॉल्व करते हैं। तो question number thirty six, question number thirty six में है, यदि एक दर्पण में देखने पर घड़ी में बारह बजकर पाँच मिनट हुए हैं तो घड़ी में वास्तविक समय क्या है। अब घड़ी में जो वास्तविक समय है वो हमें ज्ञात करना है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन लगभग सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। इस प्रकार के क्वेश्चन के लिए ट्रिक हमारे पास ये होती है, तो हमें जो समय दिया होता है उसे हमें ग्यारह बजकर साठ मिनट में से घटाना होता है। तो बारह बजे को हम लिखते हैं ग्यारह बजकर साठ मिनट, तो ये ग्यारह बजकर साठ मिनट में से जो समय दिया गया हो उसको घटाना होता है। तो बारह बजकर पाँच मिनट है, तो जब बारह बजे है इसको हमने जीरो जीरो लेना होता है, तो यहाँ पे समय जीरो जीरो हो गया और मिनट कितनी है, पाँच है, तो हम पाँच मिनट यहाँ ले लेते हैं। अब हम इसको घटा देते हैं। अब हमारे पास के दस में से पाँच गए पाँच और यहाँ रह गए पाँच, ये पचपन हो गया और ये ग्यारह एज it is आ गया। तो एक दर्पण में देखने पर घड़ी में बारह बजकर पाँच मिनट है, तो घड़ी में वास्तविक समय ग्यारह बजकर पचपन मिनट होगा। तो ये मान जो है ऑप्शन तीन में दिया गया है, इस प्रकार ऑप्शन तीन बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स को सॉल्व किया।
आइए अब हम क्वेश्चन नंबर 37 टू 42 को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 37 से 42 के लिए हमारे पास निर्देश दिया गया है, 8 सेंटीमीटर भुजा वाले लकड़ी के घन की सभी सतह एक समान रंग में रंगी गई हैं। इस घन को 2 सेंटीमीटर भुजा वाले छोटे घनों में काटा गया है। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अब हमें क्वेश्चन नंबर 37 से 42 के इस निर्देश का पालन करते हुए आंसर देने हैं। तो हमारे पास बड़े घन की भुजा कितनी है, 8 है, और छोटे घन की भुजा कितनी है, 2 सेंटीमीटर है। क्वेश्चन नंबर 37 में पूछा है कुल कितने छोटे घन काटे गए हैं। तो हमें कितने घन काटे गए हैं, तो बड़े घन की भुजा को बड़े घन की भुजा को छोटे घन की भुजा से भाग देना है। तो भाग देंगे, ये जो मान आता है वो n आता है। हम ट्रिक से कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम n का मान ज्ञात कर रहे हैं। तो n बराबर होता है बड़े घन की भुजा बटे छोटे घन की भुजा। तो हमारे इसको काटेंगे तो हमारे पास कितना आ गया, 4 आ गया। n का जो हमने मान निकाला है इसी मान से हम क्वेश्चन नंबर 37 से 42 को सॉल्व करेंगे। तो देखिए पहले क्वेश्चन में है कुल कितने छोटे घन काटे गए हैं, तो वो होते हैं एन क्यूब होते हैं। क्या होता है, एन का क्यूब होता है। तो हमारे पास एन का मान कितना है, 4 है, तो 4 का क्यूब करेंगे। एन क्यूब बराबर हमारे पास क्या है, 4 का क्यूब है। तो 4 का क्यूब किसके बराबर होता है, 64 के बराबर होता है। तो इस प्रकार ये जो मान है वो ऑप्शन 3 में दिया गया है। इस प्रकार ऑप्शन 3 बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार छोटे घनों की संख्या है वो कितनी है, 64 है। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर 37 को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर 38 को सॉल्व करते हैं। अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर 38 है। क्वेश्चन नंबर 38 में पूछा है कि घन को कितनी बार काटा गया, यानी 4 बार काटा गया, 8 बार काटा गया, 9 बार काटा गया या 12 बार काटा गया। तो ये ट्रिक होती है n minus one into three होता है। ये ट्रिक होती है कि जब आपसे पूछा जाए घन को कितनी बार काटा गया, ये जो ट्रिक है आपने याद रखनी है। इसमें आपने n का मान भरेंगे तो जो घन को जितनी बार काटा जाएगा उसका मान आ जाएगा। तो n का मान हमने 4 निकाला है, तो 4 माइनस वन मल्टीप्लाई 3, तो 4 माइनस 1 कितने होते हैं, 3 होते हैं। तो 3 के 3 से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा, 9 आ जाएगा। तो इस प्रकार घन को 9 बार काटा गया है, ये मान ऑप्शन 3 में दिया गया है। इस प्रकार ऑप्शन 3 बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर 38 को सॉल्व किया। Question number 39, question number 39 में है ऐसे कितने छोटे घन प्राप्त होंगे जिनकी केवल एक सतह रंगी हो। तो एक ही सतह रंगी हो उन घनों की हमें संख्या ज्ञात करनी है। तो इसके लिए हमारे पास ट्रिक ये होती है कि n minus two का स्क्वायर मल्टीप्लाई सिक्स होता है। तो ये ट्रिक याद रखनी है। आपसे उन छोटे घनों को पूछा जाए जिनकी एक सतह पर रंग लगा हो, तो n का मान हमारे पास कितना है, फोर है, हमने जो फोर ज्ञात किया था, तो फोर माइनस टू का स्क्वायर मल्टीप्लाई सिक्स, तो फोर माइनस टू कितना होगा, टू, टू का स्क्वायर करेंगे तो हमारे पास फोर आ गया, तो फोर की मल्टीप्लाई हम सिक्स से करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, ट्वेंटी फोर। तो इस प्रकार ऐसे छोटे घनों की संख्या जिनकी केवल एक सतह रंगी हो उनकी संख्या चौबीस है। ये मान ऑप्शन दो में दिया गया है। इस प्रकार ऑप्शन दो बिल्कुल सही है। इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर फोर्टी को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, ऐसे कितने छोटे घन प्राप्त होंगे जिनकी कोई भी सतह रंगी हुई नहीं है, यानी रंगहीन फलकों वाले छोटे घनों की संख्या हमें ज्ञात करनी है। तो ऐसे घनों की संख्या के लिए ट्रिक होती है n माइनस टू सारे की पावर थ्री, यानी n माइनस टू का क्यूब होता है। तो n का मान हमने फोर निकाला है, फोर माइनस टू का होल क्यूब, तो फोर माइनस टू कितना होता है, टू, तो टू का क्यूब, टू का क्यूब कितना होता है, एट होता है। ये जो एट है ये ऑप्शन एक में दिया गया है, तो इस प्रकार ऑप्शन एक बिल्कुल सही है। इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर फोर्टी को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन को सॉल्व करते हैं। तो question number forty one, question number forty one में है, ऐसे कितने छोटे घन प्राप्त होंगे जिनकी दो सतह रंगी हो। तो इसके जिनकी दो सतह रंगी हो उन घनों की संख्या हमने ज्ञात करनी है। तो इसके लिए ट्रिक होती है n minus two multiply twelve होता है। तो इस अब n का मान हमारे पास कितना है, फोर है, तो four minus two multiply twelve, तो फोर माइनस टू कितना हो गया, टू, तो टू को हमने ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करना है तो वो हमारे पास कितना आ गया, ट्वेंटी फोर। तो ये मान है ऑप्शन एक में दिया गया है। इस प्रकार ऑप्शन एक बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन को सॉल्व किया। अब आइए अब हम क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, ऐसे कितने छोटे घन प्राप्त होंगे जिनकी तीन सतह रंगी हो। तो जिनकी तीन सतह रंगी हो उनकी संख्या हमेशा आठ होती है, चाहे n का कोई भी मान हो या कितने भी हमें छोटे घन बनाने हो। तो ये आपने याद रखना है, जब बड़े घन को छोटे घन छोटे घनों के रूप में काटा जाए और आपसे पूछा जाए कि तीन सतह रंगी हो तो उनकी संख्या हमेशा आठ होती है। ये ऑप्शन चार में दिया गया है। इस प्रकार ऑप्शन चार बिल्कुल सही है। इस प्रकार हमने इस वीडियो में NMMS EXAM 2020 set A के part one mental ability test की क्वेश्चन नंबर 31 टू 42 को सॉल्व किया। उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको समझ में आए हैं। समझ में आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही वीडियो प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर ऑल को सेलेक्ट कीजिए ताकि नए वीडियो आने पर आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। धन्यवाद।